आपका स्वागत करता हूं यूटूब चैनल अंगद मोर्या मोटर समय वल्ली पर जिहां तो इस चैनल को लाइक सेस्क्राइब शेयर जरूर करें तो साथियों आज आपके बीच में मैं बात करने आ रहा हूं बरतमान इस्तिति के उपर साथियों तो यह जो भी हमारी बरतमान इस्तिति चल रही है इसको लेकर के बहुत सारे लोगों के अंदर गजब का भाय डर संका बैठी हुई है ऐसी इस्तिति में किसी व्यक्ति की नौकरी जा चुकी है इसी इस्तिति में कोई व्यक्ति अपना बिजनस गवा चुका है कोई एक दुसरे से मिलने में डरने लग ग को सकते हैं कि बड़े बड़े देश के प्रतितमस का चना चपाना चलोकर चुके हैं तो ऐसी इस्तिति से उबरने के लिए आप लोग लगाता टीवी के मातयम से सुनरे होंगे पेपर से सुन्ञें वह व्यक्ति इस रोग से निजात पा सकता है इस वाइरस से आराम से लड़ सकता है बहुत सारे लोगों का स्टेटमेंट यहां तक आया कि जिनके अंदर इमिन्टी पाउर मजबूत होगी उसके अंदर यह वाइरस आएगा भी और चला भी जाएगा उसे पता तक नहीं तो साथियों इसका मतलब यह है कि ऐसे इस्तिती से उबरने के लिए सिर्फ एक ही समाधान है इमिन्टी पाउर को बढ़ाना तो साथियों ऐसे ही इमिन्टी पाउर को बढ़ाने वाले एक सांदार प्रोड़क को लेकर कि आपके बीच में आ रहा हूं जिसको जरूर तो देश दुनिया अच्छी लगेगी तो साथियों ऐसे ही इमिन्टी पाउर को बढ़ाने वाला प्रोड़क्ट सांदार आपके बीच में लेकर क्या रहा हूं आपकी नजरे स्क्रीन पे सर्दी जुगाम बुखार फ्लू आदी से हम सब कभी नगभी पीडित होते ही हैं दो दिन तीन दिन से लेकर हफ्ते भर चलने वाली ये तक्लीफें काफी कश्ट दायक हो सकती हैं धूम्र पान करने वालों, किसी अन्य बेमारी से पहले से ग्रसित लोगों वा बढ़ती उम्र के लोगों में तो फ्लू जैसा कोई इंफेक्शन जान लेवा भी हो सकता है अक्सर इन सब तक्लीफों की वज़ा वाइरल संक्रमड यानि किसी वाइरस द्वारा होने वाला इंफेक्शन होता है वाइरस बहुत ही छोटे जिवानों होते हैं जो हमारे शरीर की कोशिकाओं में घुसकर और उनके अंदर ही अपनी संख्या को बहुत तेजी से बढ़ा कर कई तरह की वीमारियां पैदा कर देते हैं फ्लू और इंफ्लू एंजा के अलावा हेपेटाइटिस जैसी वीमारियां भी वाइरस के कारण ही होती है श्वसंतंत्र को संक्रमित करने वाले वाइरस, बिमार व्यक्ति के छींकने, खांसने, हाथ मिलाने या फिर देर तक बिमार व्यक्ति के संबर्क में रहने से हम तक पहुँच जाते हैं वाइरल संक्रमणों का खतरा तब और भी बढ़ जाता है जब हमारे शरीर की इम्मिनिटी कम होती है हमारी इम्मिनिटी बहुत से कारणों से घटती है जैसे आहार में प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल, वो फाइवर की कमी, शारीरी या मानसिक तनाव, धुम्रपान, तंबाकू या शराब का सेवन हमारी इम्मिनिटी घटाते है बढ़ती उम्र, डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर या दमे आदी किसी रोग से पहले से ग्रसित होने के कारण वाइरल इंफेक्शन होने का खतरा बहुत बढ़ जाता है ध्यान रहे कि एंटिवाइटिक से वाइरल बिमारिया ठीक नहीं हो सकती है तो फिर क्या किया जाए सर्व प्रतम तो हमें संतुलित आहार वा हैज सप्लिमेंट्स लेकर प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स वा फाइबर का पर्याप सेवन करना चाहिए प्रकृती में भी हमें कई एंटिवाइरल हर्ब्स दिये हैं जो वाइरल इंफेक्शन से हमारी रक्षा करते हैं वह हमारी रोग प्रतिरोदक शमता बढ़ाते हैं ऐसे ही कुछ बेहत शक्तिशाली हर्ब्स हैं ब्लैक सीड यानि कलॉंजी, तुलसी, नीम, एलोवेरा और पुदीना जिनके एंटिवाइरल और इम्मिनिटी बढ़ाने वाले गुण विग्यानिक रूप से सिद्ध हैं ब्लैक सीड को कुरान और बाइबल में मौत को छोड़ कर हर बिमारी का इलाज वताया गया है विग्यानिकों के अनुसार ब्लैक सीड ओयल, प्लू जैसे इंफेक्शन करने वाले वाइरस की कुछ प्रजातियों द्वारा संक्रमिक, मानव कोशिकाओं में वाइरल लोड यानि वाइरस विशानूओं की संख्या को कम करता है वेग्यानिकों के अनुसार ब्लैक सीड ओयल में मजूद थाइमोक्विनौन तत्व वायरस के उन आरने कनों को ही ब्लॉक कर देता है जो इंफेक्शन्स को फैलाने की प्रक्रिया के लिए जरूरी होते हैं ब्लैक सीड में एंटी ऑक्सिडेंट, सूजन रोधी, इम्मिनिटी बूस्टर वा एंटी अलर्जिक गुण भी होते हैं जो श्वसंत अंद्र और नाक के अंदर होने वाली सूजन और अवरोध वा अन्य समस्याकारी लक्षणों को दूर करते हैं अपने इन विभिन स्वास्ते रक्षक गुणों के कारण ब्लैक सीड इन जानलेवा वाइरल इंफेक्शन से हमारी रक्षा कर सकता है ब्लैक सीड वाइरल बुखार, सर्दी जुकांग और खांसी में भी बहुत लाब दायक है ब्लैक सीड ओयल के अलावा तुलसी भी इम्मिनिटी बढ़ाने के लिए विश्व प्रसिद है और बुखार, सर्दी जुकांग खांसी जैसी तक्रीफें दूर करने में बहुत मददगार है नीम खुन साफ करने के लिए प्रसिद है और शरीर से हानी कारक तत्वों को बाहर निकाल कर हमें रोग मुक्त रखने में मदद करता है नीम का सत्व शक्तिशाली एंटी वाइरल भी है विज्ञानिक शोदों ने सिद्ध किया है कि एलो विरा और उदीने में भी इम्मिनिटी बढ़ाने वाले और एंटी वाइरल गुन होते हैं कितना अच्छा हो अगर एंटी वाइरल और इम्मिनिटी बढ़ाने वाले ये पांचों हर्ब्स हमें एक साथ मिल जाएं ताकि हम इनके फाइदों का लाब उठाकर वाइरल बिमारियों से अपनी रक्षा कर सकें पेश है न्यूट्रिचार्ज S5 पांच स्वेम सिद्ध लाबकारी हब्स के सैयोजन से बना एक शक्ति शाली सप्लिमेंट न्यूट्रिचार्ज S5 की हर कैपसूल में 100 नीम की पत्यों के बराबर पत्यों का सत्व 200 मिली ग्राम कलॉंजी के बीजों के बराबर तेल और 5 ग्राम ऐलोविरा के बराबर ऐलोविरा का सत्व डाला गया है साथ ही इसमें डेट सु मिलिग्राम तुलसी की पत्तियों के बराबर तीन प्रकार की तुलसी का सत्व भी है और वो भी करीब 14 रुपे की कीमत पर इतनी मात्रा में इन सभी हब्स का रोजाना सिवन प्राकृतिक रूप से करपाना समानिता असंभव है सौ प्रचिशत शाकाहरी न्यूट्री चार्ज S5 समुद्री पौधों से प्राफ शाकाहरी कहरा गिनान से बने पेटेंटिट वेच सॉफ्ट कैप्सूल में उपलब्ध है तो देर ना करें आज ही से रोज एक न्यूट्री चार्ज S5 कैप्सूल लें और वाइरल बिमारियों से बचने में हब्स की मदद लें तो साथियों आपने देखाना सांदार न्यूट्री चार्ज S5 जिसके अंदर पांच और सदी गोड़ और हमें हर तरीके से मजबूत बनाते हैं तो साथियों यही है न्यूट्री चार्ज S5 आप इसका सेवन और अपने परिवार को सेवन और अपने जान परचान के जो भी साति हैं सबको सेवन कराना चालो कर दिजिए जब चलते फिरते लोग नसे वाले चीज़े एक दुसरे को दे सकते हैं तो इस इस्तिती से उबरने के लिए किसी ब्यक्ति के परिवार को बचाने के लिए किसी ब्यक्ति के स्वास्त को बचा से यानि जुलाई में खर दने से और अगस्त में खर दने से इसके उपर एक जवर जस्त फायदा आपको मिल सकता है इस महिने जिन भी साथियों के इस साथियों के सिल्फ आईडी पर एक हजार बिजनस बैलू का यदि नूट्री चार्जेस फायप इस जुलाई महिने में होता है तो एक सांदार लकी ड्रा में सामिल हो सकते हैं जिसमें 20 साथियों को ग्यारा हजार रुपया और एक साथियों को लकी ड्रा दोरा कार्व मिले और साथियों इसी तरीके से अगस्त महिने में भी जिन साथियों के सिल्फ आईडी पर यदि नूट्री चार्जेस फायप एक हजार बिजनस बैलू हो जाता है उनको भी इसी तरीके के पुरुसकार मिलेगा तो साथियों इस समय सूने पे सुहगा चल रहा है आप अपने स् तुरान इसको जरूर कर दिये